सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में भाजपा को तगड़ा झटका लगा है। तेरह सीटों में से भाजपा मात्र दो सीटों पर ही जीत हासिल कर पाई है। वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया दस सीटों पर जीत हासिल करने में सफल रहा। ऐसे में अब भाजपा की नजर उत्तर प्रदेश में दस विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव पर टिक गई है। गौरतलब है कि लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में भाजपा को बड़ा झटका लगा है। 2019 के लोकसभा चुनाव की अपेक्षा पार्टी इस चुनाव में आधी सीटें भी नहीं जीत पाई है। ऐसे में उपचुनाव मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के सामने एक बड़ी अग्नि परीक्षा बनकर उभरी है। लोकसभा चुनाव में हार की समीक्षा और उपचुनाव की तैयारी को लेकर रविवार को लखनऊ में उत्तर प्रदेश के BJP कार्य समिति की बैठक हुई। इस बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda और सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित पार्टी के सीनियर नेता भी शामिल हुए। कार्य समिति की बैठक में पार्टी के नेताओं ने मंथन करते हुए हार की समीक्षा की, साथ ही विधानसभा उपचुनाव के लिए आगे की रणनीति बनाई। योगी ने लोकसभा चुनाव के नतीजों को लेकर कहा कि अति आत्मविश्वास ने हमारी अपेक्षाओं को चोट पहुंचाई है। जो विपक्ष पहले हार मान के बैठ गया था, वो आज फिर से उछल कूद मचा रहा है। उन्होंने कहा कि 2014 और इसके बाद के चुनाव में जितना मत प्रतिशत भाजपा को मिला था, 2024 में भी उतना ही वोट पाने में पार्टी सफल रही, लेकिन वोटों की शिफ्टिंग और अति आत्मविश्वास ने हमारी अपेक्षाओं को चोट पहुंचाई है। उन्होंने उत्साह बढ़ाते हुए कहा कि किसी भी स्थिति में भाजपा कार्यकर्ताओं को बैकफुट पर आने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपने अपना काम बखूबी किया है। पार्टी को तगड़ा झटका लगने के बाद अब 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए एक बड़ी अग्नि परीक्षा है। यही कारण है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने डेढ़ दर्जन मंत्रियों को इन सीटों का प्रभारी बना दिया है और खुद मुख्यमंत्री इन सभी सीटों की चुनावी बागडोर अपने हाथों में थाम लिए हैं। बताया जा रहा है कि भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को फ्री हैंड दे दिया है।